हेलो नमस्कार दोस्तों आज का हमारा टोपिक है पंडा फ्री एंटी वैरस कैसे डाउनलोड करते हैं कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11 के अंदर वो देखेंगे और प्लीज गाई यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक् प्लीजेगं प्लाइब करते हैं तो ब्राजर इना सब्सक्री इसको क्लिक करते हैं इसका बांके इसका या नहीं हो टो प्रदीज सेट गलेगा अपीछ नेकल संब्सक्राइब । हो का यहां पे डाउनलोड का यहां पे अपे लिखा होगा पर दिखा होगाई फ्री आपको हिए यहां पे डाउनलोड का तो आपको क्या को इसको पर आपको click कर देने, click करने के बाद यह window open हो जाएगा, अब आपको यहाँ पर free वाला मिलेगा, इसके नीचे free download होगा, तो आपको क्या करने, click करने के बाद यह window open हो जाएगा, यहाँ पर आपको download now दिखेगा, तो यहाँ पर आपको click कर देने, click करते हैं, इस तरह से page open हो जाएगा यहाँ पर आपको कुछ सकंद वेट करने के बाद इस तरह से automatic page open हो जाएगा अब आपको क्या करने आप जहां पर भी exe को save करना चाहते और पाथ select कर लिजेगा उसके बाद आपको save पर क्लिक कर देने किलिक करते हैं exe download हो जाएगा download complete होने के बाद आपको क्या करने उस folder के अंदर जाना है जहां आपने exe को save किया है वहाँ पर आपको इस तरह से exe दिख जाएगा अब आपको क्या करना है इस exe को पर आपको right क्लिक करना है इसके बाद आपको property पे क्लिक करते हैं इस तरह से window open हो जाएगा अब मालेजे यदि आपकी case में भी यहाँ पे unblock दिखता है तो आपको क्या करना है इसको tick mark कर देना है इसके बाद आपको apply पे click कर देना है यदि आपकी case में यहाँ पे unblock नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है अब हम इसको install करेंगे install करने के लिए आपको क्या करना है या run and master पर ही click करके install करना चाहिए इसलिए मैं अपने case में यहाँ पर click कर रहा हूँ click करते हैं इस तरह से window open हो जाएगा आप माले जाए आपके case में भी इस तरह से window open होता है तो आपको क्या करना यहाँ पर yes पर click करते हैं इस तरह से window open हो जाएगा इसके बाद आपको क्या करना यहाँ पर next पर click करना है इसके बाद आपको क्या करना यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको installation का बात दिख जाएगा यदि आप language change करना चाहते तो यहाँ से आप click करके language change कर सकते हैं इसके बाद आपको accept and install पर click कर देना झाल झाल इसके बाद यह window open हो जाएगा आपको क्या करना यहाँ पर finish पर क्लिक कर दिने finish पर क्लिक करते हैं इस तरह से ब्रॉजर में page open हो जाएगा आप इस ब्रॉजर को या तो close कर दिजेगा यानि तो इसको आप minimize कर दिजेगा minimize करने के बाद आपको क्या करने है इसको आपको double click करके open कर लेना है double click करते है इस तरह से window open हो जाएगा इसके बाद इस तरह से window open हो जाएगा और browser में फिर से इस तरह से page open हो जाएगा तो आपको क्या करने है इसको यहाँ से close कर देना है अब आपको यहाँ पे अपना email id डाल देना, इसके बाद आपको continue पे click कर देना, continue पे click करने के बाद इसको आप use कर सकते हैं, या नहीं तो आप यहाँ पे आपको close कर देना, close करने के बाद भी आप यहाँ पे आप use कर सकते हैं, और please guys चैनल को subscribe करें, like करें, share करें, thank you